नमस्कार आप देखरें न्यूस फोर नेशन मैं हूँ आपके साथ मिली चावे बिहार के राजनीती के बड़े नाम नेता प्रतिपाक्ष तेजस्वी यादव लालू प्रसाद यादव के छोटे वेटे तेजस्वी यादव आज कल काफी सुर्खियों में बने वे हैं और अब कल तेजस्वी यादव अपनी नए नवेली दुलहनिया के साथ पटना आ चुके हैं अभी रावरी निवास में हैं दुलहनिया का अज अपने ससुराल में पहला दिन है तो ससुराल से एक लेटेस्ट तस्वीर सामने आई है बहुत खुबसूरत सी प्यारी सी तस्वीर सामने आई है पहले देखे तस्वीर फिर बताते हैं पूरी खबर क्या है तो देखा आपने दुलहनिया की बच्चों के साथ खेलते वे एक सुन्दर सी प्यारी सी तस्वीर बच्चे के साथ खेलते हुए दुलहनिया भी बच्ची बन गई है कितने प्यारे तरीके से दुलहनिया एक बच्चे के साथ खेल रही है अपने ससुराल में दुलहनिया काज अपने ससुराल में पहला दिन है यानि की बहुरानी का सबसे छोटी बहुरानी का उनके ससुराल में पहला दिन है और वो बच्चे के साथ खेलते वे बच्ची बन गई है यह तस्वीर बेहत खुबसूरत तस्वीर है जो की रावरी निवास से सामने आई है मतलब एक पिक्चर में दुलहन आपने पती देव को खाना खिलाते हुआ, भी सामने आए हैं. कल रावरीदेवी की छोटी बहु और उनके बेटा तेजश्वीयादव पिहार यानि पटना आ चुके थे और कल उनका माが्त भूर्तbung सब्सक्राइथा, कई सारे लोग नेता उनके साथ उनके स्वागत में उनके घर के बाहर खड़े थे उनका इंटर्वी हुआ वो लाइव आए और फिर उनका बड़े ही भव्वे तरीके से स्वागत क्या गया पूरे रावली निवास को बहुत सुंदर तरीके से सचाये गया था शादी बिहार म इनटर्व्य के दरान इस बात को कह दिया कि रिसेप्शन पाटी वो बड़े ही भव्वे तरीके से देंगे बिहार में सभी को इन्विटेशन कार्ड मिलेगा और सब लोग उनके शादी में सरकत करेंगे और शादी को बताते कि शादी दिल्ली में हुई है मिसभार्टी के एक फाव हाउस में शादी की गई है शादी में बड़े ही कम लोग शामल थे घर परिवार वाले लोग ही शामल थे और शादी में घर परिवार वाले लोग के साथ साथ अखिलेश यादव और उनकी बीवी डिमपल यादव शामल थी तो इससे ये बात तो और भी जाद सुनि यानि क्रिश्चन लड़की के साथ 23 आदव ने शादी की है, और अब जो ये तस्वीर सामने आई है दुलहणिया के पहले दिन की, यानि अपने ससुराल में पहले दिन rin या अपने ससुराल में एक छोटे से बच्चे के साथ militarतेवे बिलकुल बच्ची बन गहीं है, यह काफ इसे तमाम भेतरीन खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ न्यूस फोर नीशन नमस्कार